YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
तो इसी बीच रुक करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर का। एक स्कूल बस के साथ हादसा हो गया है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको दे रहे हैं, एक स्कूली बस के साथ हादसे की खबर आ रही है। कुशीनगर से ये खबर है, जहां पर हादसे में एक दर्जन से अधिक बच्चों की मौत हो गई है। स्कूली बस के साथ यह हादसा हो गया, जिसमें एक दर्जन से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई। डिवाइन मिशन स्कूल की गाड़ी के साथ यह हादसा हुआ है। साथ ही आपको बता दें कि एक दर्जन से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई है और सिवान से गोरखपुर ये स्कूल वैन जा रही थी, जिस दौरान ये हादसा हो गया। तो विशुनपुरा थाना क्षेत्र के बहपुरवा रेलवे क्रॉसिंग की एक घटना है, जहां पर एक स्कूली वैन के साथ जोरदार भिड़ंत हो गई ट्रेन की, जिसके चलते ये बड़ा हादसा हो गया और इसमें एक दर्जन से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई है। ये बड़ी खबर कुशीनगर से आपको दे रहे हैं, जहां पर एक ट्रेन के साथ स्कूल वैन भिड़ गई, जिसके चलते ये बड़ा हादसा हो गया और इस हादसे में एक दर्जन से ज्यादा लोग, ज्यादा बच्चों की मौत हो गई। तो विशुनपुरा थाना क्षेत्र के बहपुरवा रेलवे रेलवे क्रॉसिंग की ये घटना है, जहां पर रेलवे क्रॉसिंग से गुजर रही एक स्कूल वैन ट्रेन के साथ टकरा गई। जोरदार भिड़ंत ये हुई और इसके बाद एक दर्जन से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई है। हादसे में बड़ा हादसा आपको बता रहे हैं। कुशीनगर से इस वक्त की बड़ी खबर यह है, जहां पर एक दर्जन से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई है। डिवाइन मिशन स्कूल की गाड़ी के साथ ये हादसा सामने आया है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि सिवान से गोरखपुर ये स्कूल वैन जा रही थी, जिस दौरान उसके साथ ये हादसा हो गया और उसमें एक दर्जन से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई। बहपुरवा रेलवे क्रॉसिंग की एक घटना है, जहां पर एक ट्रेन के साथ स्कूली वैन भिड़ गई और जोरदार ये भिड़ंत थी, जिसके चलते ये बड़ा हादसा हो गया और एक दर्जन से ज्यादा बच्चों की यहां पर मौत हो गई। बड़ी खबर कुशीनगर से आपको दे रहे हैं। डिवाइन मिशन स्कूल की गाड़ी के साथ बड़ा हादसा हुआ, एक दर्जन से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई है। साथ ही आपको बता दें, सिवान से गोरखपुर ये स्कूल वैन जा रही थी, जिस दौरान एक ट्रेन के साथ भिड़ने से ये बड़ा हादसा हो गया। विशुनपुरा थाना क्षेत्र के बहपुरवा रेलवे क्रॉसिंग की ये घटना है, जहां पर ये बड़ा हादसा सामने आया है और इस हादसे में एक दर्जन से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई है। तो कुशीनगर में एक दर्जन से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई है। ये बड़ी खबर कुशीनगर से आपको दे रहे हैं, जहां पर डिवाइन मिशन स्कूल की गाड़ी के साथ ये हादसा हो गया है। एक दर्जन से ज्यादा बच्चों ने इसमें अपनी जान गंवा दी है। तस्वीरें आप देख सकते हैं, आपकी टीवी स्क्रीन पर तस्वीरें आ रही हैं और काफी भीषण ये हादसा था, जिसके चलते एक दर्जन से ज्यादा बच्चों ने अपनी जान गंवा दी है।
साथ ही आपको ये भी बता दें कि यूपी सरकार ने इस मामले की पूरी जांच के आदेश दे दिए हैं कि किस तरीके से यह हादसा हुआ और ऐसा कैसे हो गया कि ट्रेन के साथ एक स्कूल वैन टकरा गई और इस जोरदार भिड़त में एक दर्जन से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई है। कुशीनगर से बड़ी खबर आपको दे रहे हैं। हादसे में एक दर्जन से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई है। साथ ही आपको बता दें कि इस पूरे मामले की जांच के आदेश यूपी सरकार की ओर से दे दिए गए हैं। डिवाइन मिशन स्कूल की ये घटना है। तस्वीरें आप देख सकते हैं टीवी स्क्रीन पर कि कितनी दिल को दहला देने वाली ये तस्वीरें हैं। ट्रेन और स्कूली वैन की जोरदार भिड़त हुई, जिसके चलते एक दर्जन से ज्यादा बच्चों ने अपनी जान गंवा दी। आपको बता दें कि रेलवे क्रॉसिंग के वक्त एक ट्रेन के साथ एक स्कूल वैन टकरा गई और भिड़त इतनी जोरदार थी कि इस हादसे में एक दर्जन से ज्यादा बच्चों ने अपनी जान गंवा दी। तो तस्वीरें आप देख सकते हैं टीवी स्क्रीन पर कि कितनी दिल को दहला देने वाली तस्वीरें हैं। एक दर्जन से ज्यादा बच्चों ने इस हादसे में अपनी जान गंवा दी। एक दर्जन से ज्यादा बच्चों की मौत हो चुकी है। डिवाइन मिशन स्कूल की गाड़ी के साथ ये हादसा हुआ है। ट्रेन और स्कूली वैन की ये जोरदार भिड़त हुई है कुशीनगर में, जहां पर हादसे में एक दर्जन से ज्यादा बच्चों ने अपनी जान गंवा दी है। एक दर्जन से ज्यादा बच्चों की मौत हो चुकी है। और आपको बता दें कि सिवान से गोरखपुर ये स्कूल वैन जा रही थी, जिसके चलते और उसके उस दौरान ये हादसा हुआ। इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए सुनील यादव हमारे संवाददाता फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। सुनील, इस हादसे को लेकर क्या कुछ जानकारी आपके पास है? तो लगता है संपर्क यहाँ पर टूट गया है, दोबारा जुड़ने की कोशिश करेंगे। आपको बता दें सिवान से गोरखपुर ये स्कूल वैन जा रही थी, जिस दौरान यह हादसा हो गया। विशुनपुरा थाना क्षेत्र के बहपुरवा रेलवे क्रॉसिंग की यह घटना है, जहां पर ट्रेन और स्कूली वैन आपस में भिड़ गई और इस पूरे मामले की जांच के आदेश भी यूपी सरकार की ओर से दे दिए गए हैं कि इतना भीषण हादसा कैसे हो गया। तो बड़ा हादसा आपको बता रहे हैं, ये बड़ा हादसा हो गया है कुशीनगर में, जहां पर एक दर्जन से ज्यादा बच्चों ने अपनी जान गंवा दी है। सुनील यादव हमारे संवाददाता फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। सुनील, इस खबर को लेकर और क्या कुछ अपडेट आपके पास है? तो संपर्क यहां टूट गया है। आपको बता दें सिवान से गोरखपुर ये स्कूल वैन जा रही थी, जिस दौरान ये हादसा हो गया। विशुनपुरा थाना क्षेत्र के बहपुरवा रेलवे क्रॉसिंग की ये घटना है, जहां पर ट्रेन और स्कूली वैन की जोरदार भिड़त हो गई, जिसमें ये बड़ा हादसा हो गया और इस हादसे में एक, एक दर्जन से ज्यादा बच्चों ने अपनी जान गंवा दी है। तो स्कूली वैनों के साथ, स्कूल स्कूली बसों के साथ जो हादसे लगातार सामने आ रहे हैं, इससे पहले नूरपुर में भी एक स्कूल बस हादसा हुआ था जिसमें 23 बच्चों ने अपनी जान गंवा दी थी। अब ऐसा ही एक हादसा एक बार फिर से सामने आया है। आपको बता दें कि इससे स्कूल प्रशासन की जिम्मेवारियां जो है उस पर एक सवाल खड़े होते हैं। साथ ही यहां पर यूपी सरकार पर बड़े सवाल खड़े होते हैं कि ऐसा किस तरीके से हो गया, ट्रेन की टाइमिंग क्या थी कि जिस तरीके से ये हादसा हो गया, और कहीं ना कहीं ये बड़े सवाल यूपी सरकार पर खड़े करता है। सुनील यादव हमारे संवाददाता फोन लाइन पर जुड़े हुए हैं। सुनील, इस खबर को लेकर क्या कुछ अपडेट आपके पास है?
जी, हम बताना चाहेंगे बिशुनपुरा थाना क्षेत्र के बरामा बरापुरवा रेलवे क्रॉसिंग पर डिवाइजन मिशन स्कूल की गाड़ी थी और जिसमें एक से अधिक दर्जन बच्चों की मौत हुई है, जिसमें गोरखपुर से और गोरख सिवान से गोरखपुर जा रही थी सवारी गाड़ी।
जी। जी सुनील, इस पूरे मामले को लेकर प्रशासन का क्या रुख है?
जी, अभी तक प्रशासन वहां पे पूरी तरीके से विफल नजर आ रही है, क्योंकि यहाँ पे जितनी माना जाए उतने ही जो यहाँ के स्कूल के जो जो भी इसमें प्रधानाध्यापक हो चाहे अन्य अधिकारी हो, उसमें पूरी लापरवाही मानी जाएगी।
जी। जी, तो बचाव कार्य किया जा रहा है।
बचाव कार्य चालू है यहाँ पे और जो भी इसमें बच्चे घायल हुए हैं उनको जिला अस्पताल यहाँ पडरौना लाया जा रहा है।
जी, करीब कितने बच्चे इसमें घायल बताए जा रहे हैं?
जी, लगभग एक, एक दर्जन से अधिक बच्चे,
और कितने बच्चों की मौत हो गई है?
जिसमें लगभग इसमें दो दर्जन, एक दर्जन से अधिक बच्चों की मौत हुई है।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सुनील यादव तमाम जानकारी देने के लिए। तो सुनील यादव हमारे संवाददाता जुड़े थे। आपको बता दें कि यूपी सरकार ने जांच के आदेश भी दे दिए हैं पूरे मामले को लेकर। नूरपुर में पहले स्कूली बच्चों के साथ ऐसा ही दिल दहला देने वाली एक घटना सामने आई थी, ऐसा ही एक हादसा सामने आया था जिसने सभी के दिलों को झकझोर कर रख दिया था, जिसके बाद अब एक बार फिर से ऐसा ही हादसा सामने आया है। सीवान से गोरखपुर स्कूल वैन जा रही थी, जिस दौरान रेलवे क्रॉसिंग के वक्त ये घटना हो गई और इस बड़े हादसे में एक दर्जन से ज्यादा बच्चों ने अपनी जान गंवा दी। तो मासूमों ने यहां पर एक बार फिर से अपनी जवान जान गंवा दी। आपको बता दें कि परिवार वालों का भी अब क्या हाल होगा, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये बड़ा हादसा यहां पर हो गया है। एक दर्जन से ज्यादा मासूमों ने अपनी जान गंवा दी। तो यूपी सरकार पर कहीं ना कहीं बड़े सवाल यहां पर खड़े हो गए हैं। यूपी सरकार ने जांच के आदेश दे दिए हैं। तो सीएमओ हमारे साथ जुड़ गए हैं एके सिंह। एके सिंह, बहुत बहुत स्वागत है आपका Khabrain Abhi Tak पर। बहुत बहुत स्वागत है आपका Khabrain Abhi Tak पर।
हेलो।
सारी व्यवस्था है अभी भी news चैनल के साथ भी
कुशीनगर में ये जो बड़ा हादसा हुआ है, इसे लेकर क्या कहेंगे?
वो स्कूल के बच्चों का एक बस था वो अनमैन क्रॉसिंग पे था तो वहाँ पर एक्सीडेंट हुआ है।
जी।
उधर की टीम वहाँ हमारी तत्काल और तीन तीन पी एस सी की टीम भी वहाँ पहुँच गई थी।
जी।
आ, मैं जिला अस्पताल की इमरजेंसी में हूँ इस वक्त यहाँ सारी व्यवस्था करा दी है मैंने। जैसे ही बच्चे आएंगे तत्काल दस मिनट में पहुँचने वाले हैं। मैं यहाँ व्यवस्था में।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया Khabrain Abhi Tak के साथ जुड़ने के लिए। तो ये बड़ा हादसा यहाँ पर सामने आया है। आपको बता दें, हादसे में एक दर्जन से ज्यादा बच्चों की मौत हो गई है। ए के सिंह जीएमओ हमारे साथ जुड़े हुए थे। डिवाइन मिशन स्कूल की गाड़ी के साथ ये हादसा हो गया है और सिवान से गोरखपुर ये स्कूल वैन जा रही थी, जिस दौरान ये बड़ा हादसा हो गया। एक दर्जन से ज्यादा बच्चों ने अपनी जान गंवा दी।